Hello friend, welcome to glamorousbeautygate. आज हम वीडियो पर बात करते हैं कि हिंदी और इंग्लिश के ऐसे कौन से अक्षर हैं जिनको रोज़ बोलने से स्किन को बहुत फ़ायदा होता है। हिंदी और इंग्लिश के कुछ अक्षर को बोलना स्किन से एजिंग के लक्षणों को दूर कर सकता है। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। तो आइए हम इन हिंदी और इंग्लिश के कुछ अक्षरों के बारे में बात करते हैं और उसके फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। बढ़ती उम्र के साथ चेहरे पर एजिंग के लक्षण दिखने लगते हैं और ज़्यादातर लोग इसे दूर करने के लिए कई तरह के स्किन केयर प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। एजिंग की वजह से चेहरे पर झुर्रियाँ और फाइन लाइंस नज़र आने लगती हैं। इन सारी समस्याओं को दूर करने का तरीका है फेशियल योग, जिसमें कुछ अक्षरों को बोलने से स्किन प्रॉब्लम दूर होगी और चेहरे पर ग्लो आएगा। एक्सपर्ट के मुताबिक फेशियल योग करते समय मांसपेशियों में खिंचाव पैदा होता है, जिससे स्ट्रेस दूर होता है। साथ ही चेहरे से एक्स्ट्रा फैट कम करने में भी मदद मिलती है। फेशियल योग के लिए आपको बस 10 से 15 मिनट का टाइम देना होगा। एक्सपर्ट के मुताबिक चेहरे की मांसपेशियों को टोन करने के लिए फेशियल योग या एक्सरसाइज सबसे कारगर तरीका है। फेशियल योग में कुछ अक्षरों को बोलना शामिल है, जिसके ज़रिए स्किन को फ़ायदा मिलेगा। इन अक्षरों को बोलने से चेहरे की मसल्स में खिंचाव पैदा होता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और स्किन को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलता है, तो इससे झुर्रियाँ दूर हो जाती हैं। स्किन के लिए ज़रूरी कोलेजन के प्रोडक्शन में भी ये मददगार हैं। ऐसे में हिंदी अक्षर की बात करें तो इसमें आ और उ को रोज़ाना 15 से 20 बार एक साथ दोहराएं। इसके अलावा ई और उ को एक साथ बोलने से भी आपकी स्किन को बहुत फ़ायदा मिलेगा। और इंग्लिश के तीन अल्फ़ाबेट ओ, ई और एक्स को भी फेशियल योग में शामिल करना स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। इन अल्फ़ाबेट्स को पाँच मिनट तक बार-बार बोलें। इन अक्षरों को दोहराने से जॉ लाइन, गर्दन और गाल के मसल्स में खिंचाव पैदा होता है, जिसका पूरा फ़ायदा स्किन को मिलता है।